दोस्तों, क्या कभी आपने देखा है जब भी आप नीची सीढ़ी से ऊपरी सीढ़ी चढ़ते हो तो आपके हजार दुश्मन पैदा हो जाते हैं। सबसे पहले दुश्मन आपके अपने घर में पैदा हो जाते हैं, वो वहीं से शुरू कर देते हैं आपको रोका टोकी, छोटे मोटे कामों में आपकी रुकावटें पैदा कर देंगे और कभी नहीं चाहेंगे आप ऊपर बढ़े। मैं आज बात बताती हूँ अपनी ही एक स्टोरी। जब मैं छोटी थी, मैं सिक्स क्लास में थी और तब से मुझे मतलब मैं जब फिफ्थ से सिक्स में गई दूसरे स्कूल में, प्राइमरी से जब मैं जूनियर में गई तो वहाँ पर कई लोग, मैं कभी किसी से मतलब नहीं रखती थी, जैसा कि आज भी मुझे मतलब नहीं रखता। कोई कुछ करे कुछ बोले, मैं अपना काम पे ध्यान रखती हूँ, बकाया मुझे अपने काम से मतलब होता है, मुझे पता है मैं सही हूँ तो मुझे दूसरों से फर्क नहीं पड़ता। यही चीज़ स्टार्टिंग से रहता था। और कहते हैं ना, जीवन में कुछ अच्छे कुछ बुरे लोग होते हैं। मेरे बहुत कम दोस्त हुआ करते थे तब भी जब मैं पढ़ती थी, और आज भी बहुत कम लिमिटेड है, लेकिन सोशल मीडिया के माध्यम से आप जैसे भाई बहन जुड़े हैं जो मुझे समझते हैं। और आ, बात करती हूँ, तब मैं सिक्स क्लास में थी, तब से मैं पढ़ने में नंबर वन एक थी, क्योंकि मेरी फैमिली की कंडीशन भी ऐसी नहीं थी, इतनी हाई लेवल की नहीं थी कि मुझे अच्छा एजुकेशन दिया जाए, लेकिन मैं हमेशा अपने वर्क को फोकस करती थी। और जब मैं स्कूल जाती थी, पढ़ती थी और तमाम सारा घर का काम करने के बाद मेरी मम्मी की डेथ हो गई थी जब मैं सिक्स सेवन क्लास में पढ़ती थी। जब मैं जाती थी तो लोग तरह तरह की बात करते थे, अरे कहाँ पढ़ा है ये तो किताबी कीड़ा है, पढ़ने में रहती है, ये है वो है, तमाम चीजें मुझे तोड़ने की तब से कोशिश की गई। मैं मेरा एक लक्ष्य था कि मुझे सबसे आगे आना, मुझे पढ़ना है। कहते हैं ना, अगर आप लक्ष्य बना लो, आप उस पर सीढ़ी दर सीढ़ी अपनी ईमानदारी से चलते जाओ ना, दुनिया की कोई ताकत नहीं है आपको नीचे गिरा दे। तो वही चीज़ शुरू से मेरे साथ रहा। लोग तोड़ने की कोशिश करते थे, वो जो क्लासमेट थे चाहते थे कि इसका ध्यान भटके, क्योंकि हम तो पढ़ नहीं रहे हैं, अगर इसके नंबर ज़्यादा आ गए भाई ए, हमारे घर वाले हमें डांटेंगे और इसको शाबाशी मिलेगी। तो मुझे पता वो मतलब नहीं रहता था। वहीं पे क्या हुआ, एक लड़की से मेरा पंगा भी हुआ था, मैंने उसका वीडियो भी डाला है। कभी मेरी चटाइयाँ, उस समय ज़मीन में चटाइयाँ हुआ करती थी, प्राइमरी स्कूल में सरकारी में चटाइयाँ हुआ करती थी। आजकल तो सारी फैसिलिटीज है स्कूल में, उसमें ज़मीन पे चटाई लगा के बैठते थे। कभी वो चटाइयाँ खिसका दे मैं बैठी हूँ तो कभी मेरी किताबें खींच ले, कभी पेन चुरा ले, कभी कुछ छुपा ले, मतलब माइंड को डिस्टर्ब करने की कोशिश करते थे। मैंने कभी भी जवाब नहीं दिया। इसलिए आप सबसे कहती हूँ, अगर कोई आपका बड़ा शत्रु है, आपको हमेशा डिस्टर्ब करना चाहता है, वो चाहता है आपको आपके रास्ते से भटकाना, तो आपको दूसरे को जवाब देने की जरूरत नहीं है, जरूरत है अपने आप को समझने की। हम देखिए दुनिया में हजार लोग होते हैं, हजारों को जवाब नहीं दे सकते। अगर हम एक को देंगे, दो को देंगे, तीसरे को देंगे, तमाम हम जिंदगी भर उनके सिकवे गिले मिटाने में ही रह जाएंगे। और हमारी सबसे बड़ी गलती यहीं पे होती है, जो हम टूट जाते हैं, जिंदगी में पिछड़ जाते हैं, तो हमारा यही रहता है। बचपन में एक लड़के ने मेरे साथ बदतमीजी की थी, मैंने उसको एक चमाट मार दिया था। उस समय मैं टेंथ क्लास में पढ़ती थी, लेकिन उसने स्कूल छोड़ दिया था। मुझे बड़ा अफसोस हुआ जिंदगी भर उसका कि मुझे बाद में पता चला मेरे एक थप्पड़ के कारण उस व्यक्ति ने स्कूल छोड़ दिया, मेरे क्लास का लड़का था।
बाद में मुझे पता चला वो लेबरी, तमाम लेबरी वगैरह गाँव में काम कर रहे, भाई जब पढ़ोगे नहीं तो कहाँ से क्या करोगे। मुझे किसी ने कहा जिस लड़के को आपने थप्पड़ मारी थी दीदी वो तो लेबरी कर रहा। भाई मुझे बड़ा फील हुआ जिंदगी भर कि मेरी वजह से उसका स्कूल छूट गया और उस, उस बंदे को इतना बुरा लगा कि उसने स्कूल छोड़ दिया। तो मैं कभी भी नेगेटिव चीज़ को अपने माइंड में नहीं लेती थी। अगर मेरे साथ कोई गलत कर रहा ना, मैं चाहती हूँ कि मैं इसका दुगना उसको करके दिखाऊं वो चीज़ें। मेरे उस थप्पड़ से उसका कैरियर तबाह हो गया और मुझे बहुत अपने आप में गिल्टी फील हुआ कि मेरी वजह से स्कूल, लेकिन ये मेरी कमी नहीं थी, मुझे पता था मैं अपनी जगह सही थी तब भी और मैं आज भी सही हूँ। और मैंने मैं कभी भी जवाब नहीं देती थी, कोई मुझे कितना ही जलील कर ले, कितना ही कुछ कर ले, मुझे पता था मैं सही हूँ। और एंड टाइम में जब रिजल्ट आता था ना, जो मस्तखोरी घूमते फिरते थे क्लास के बच्चे, लड़ाई झगड़े करते थे, आपस में गपशप मारते थे, जब रिजल्ट आता था तो बड़े मेरे घर में बड़ा खुशी का माहौल होता था। गाँव में भी लोग कहते थे अरे टॉप आई है। और मेरा रिकॉर्ड रहा शुरू से, मैंने ग्रेजुएशन इंटर हाई स्कूल तो किया टॉप, लेकिन उसके साथ साथ मैंने बीएड भी टॉप किया, उसके साथ साथ मैंने टेट भी अच्छे नंबर से पास किया, उत्तराखंड में फर्स्ट नंबर में मेरा था। तो ये मेरी एक पहचान थी। मैंने ज़िंदगी भर मेहनत करी, ज़िंदगी भर झुकती रही, दबती रही, लेकिन मुझे पता था मुझे मेरा लक्ष्य पाना है। मेरा मेन मोटिव था अपने लक्ष्य को प्राप्त करना, और वही चीज़ मेरे पास आज भी है। आज भी मुझे कई लोग कहते हैं दीदी आप खुलेआम अपनी बातों को कैसे रख देती हो, आपको डर नहीं लगता, आप एक लेडीज हो। तो मैं आपको बता दूं, मैं इस फील्ड में आज से नहीं हूँ, मैं बचपन से, जब मेरी मदर की डेथ हो गई थी तब से मैं अपना घर परिवार बच, बच्चे, सॉरी बच्चे तो बात की बात, अपना घर ही परिवार अपना सब कुछ संभालते हुए अपना मैंने पढ़ाई भी पूरी की। और मैं शायद दुनिया की वो खुशनसीब लड़की हूँ, मैंने बहुत कष्ट झेले, बहुत ग्राउंड में बहुत मुश्किलें झेली। आप समझ सकते हो जिस बच्ची की माँ फिफ्थ सिक्स क्लास में उसकी मदर की डेथ हो जाए, उसके परिवार में बहुत सारे इंसिडेंट हो जाए, बहुत सारी मैंने अपनी कहानियाँ डाली है, आप सोशल मीडिया पर जाके देख सकते हो। मेरे जीवन का जो तकलीफ है आप यकीन नहीं मानोगे। तो वो उन हालातों से गुजरी हूँ मैं, मजबूती से गुजरी हूँ, इसलिए ये डर, ये छोटे मोटे ये चीज़ें मेरे लिए मायने नहीं रखते। फिर उसके बाद जब मैं उन्नीस साल की उम्र में थे, मुझे मेरा गांव का मुझे देखते हुए, मेरी जो मेहनत थी उसको देखते हुए महिला सीट आई, और उस महिला सीट में क्षेत्र पंचायत का जिसमें चौदह गाँव थे, लोगों ने मैंने मुझे बिना पूछे ही मेरे नाम से टिकट ले लिया गया था, क्योंकि मैं उन्नीस साल की थी और मुझे इलेक्शन, आप जानते हो किस साल की एज में इलेक्शन लड़ने का होता है, लेकिन मेरी जो डेट ऑफ बर्थ थी वो फिर थोड़ा जो वोटर आईडी थी उसमें अलग करके बड़े मुश्किल से फिर मेरा इलेक्शन लड़वाया गया, मैं इलेक्शन के फील्ड में आई। तो भाई सोशल मीडिया तो बहुत छोटी चीज़ है, सोशल मीडिया में जो लोग गालियां देते केवल कमेंट्स में देते, मैंने ग्राउंड में ये चीज़ें झेली है, इसलिए मुझे ज़रूरी नहीं लगता कि मैं इनको जवाब दूँ। मैंने फील्ड में जवाब दिया भाई, मैं अगर टक्कर लूंगी, अगर किसी को रिप्लाई दूंगी तो मैं अपने साम, आमने सामने के व्यक्ति को दूंगी। किसी को कमेंट्स में क्या रिप्लाई दूंगी? जो लोग कहते हैं डर के मारे जवाब नहीं देती हूँ, हमारे कमेंट्स का जवाब, अरे ये चीजें तो मैं सोलह साल की उम्र से देखती आई हूँ। जिस उम्र में आप कई बेटियां भाग जाती है, मुंह गलत कारनामे कर देती, घरों से निकल जाती है, तो हमने स्ट्रगल अपने जीवन में सहा है, इस चीज को सहकर हम आगे बढ़े हैं। और वही चीज मैंने कभी जिंदगी में डर ना, डर क्या होता ना, अंदर से निकल गया, अंदर से डर था है ही नहीं। आज भी हमें क्या है, मौत आएगी भाई खुद ही आ जाएगी, जेल डाल देगा, डाल देगा कोई क्या करेगा। अगर हम अपनी बात को रखने के लिए सक्षम है, हमारी कोई गलती नहीं है और हम कुछ भी नहीं कर रहे, तो क्या सामने वाले की यही कोशिश रहती है कि आपको नीचा दिखाए, आपको नीचे दिखाने के लिए उसे कितना ही परेशान होना पड़े तो अपनी परेशानी नहीं देखता। ऐसा व्यक्ति जिंदगी भर स्ट्रगल करता रह जाता है। जो जलनखोरी होती ना, किसी की तरक्की से जलना, किसी की कामयाबी से जलना, किसी के अच्छे काम से जलना, वो व्यक्ति के अंदर इतना नेगेटिविटी भर जाता है, उसे केवल जलन के अलावा कुछ चीज दिखाई नहीं देता है। इसलिए मैं ऐसी चीजों पर ज्यादा ध्यान नहीं देती, मुझे नहीं लगता ऐसे फालतू चीजों पे वेस्ट करें। कई बहनों के, कई भाइयों के सवाल थे पिछले, अभी तो सीमा हैदर वाले मैटर के चक्कर में हम बहुत सारे मैटर मिस कर गए और आगे वीडियोज लाऊंगी, क्योंकि बहुत सारी बहनों ने अपनी जिंदगी में मेरे वीडियो के माध्यम से फाइट करना शुरू करा और उन्होंने कहा दीदी आपके वीडियो से हमें इतना पावर मिला कि हम अपने जीवन में आगे बढ़े। तो मेरी कामयाबी यहाँ पे है। जो लोग कहते हैं कि हम आपकी वजह से आगे बढ़े, मेरी खुशियां यहाँ पे है, मैं उनको रिप्लाई देती हूँ। उनके लिए मैं रात दिन दोपहर कोई समय नहीं देखती हूँ। जो लोग गलत बोलते हैं, गंदगी बोलते हैं, जो गिराने की कोशिश करते हैं, वो मैंने बचपन से उनको कभी जवाब नहीं दिया, तो अब क्या जवाब दूंगी भाई। अब तो मैं पूरी जिंदगी जी चुकी हूँ। चालीस साल की एज मेरी, चालीस साल सितंबर में मुझे कंप्लीट हो गए। कहते हैं औरतें अपनी उम्र नहीं बताते, लेकिन रियलिटी है, रियलिटी है। मैंने कई बहनों से पूछा सोशल मीडिया पे, उन्होंने कहा अरे बाबा हम उम्र नहीं बताते, औरतों की उम्र नहीं पूछना चाहिए। लेकिन मैं वो औरत हूँ, मैं कहती हूँ मेरी फोर्टी ईयर एज हो गई, इसमें कोई टेंशन, मैं इस ग्राउंड में आज से नहीं सदी हुई मची हुई हूँ। उत्तराखंड से मुझे बड़े पद के लिए भी ऑफर आए राजनीति में, इसलिए नहीं गई क्योंकि मुझे ये पसंद ही नहीं आया। जहाँ पे ना अपना आत्मसम्मान गिराना पड़े, जहाँ झुकना पड़े, जहाँ दबना पड़े, जहाँ लोगों के पीछे हाथ जोड़ना पड़े, गलत चीज को सही के लिए नहीं, गलत चीज के लिए अगर हमें गिड़गिड़ाना पड़े, गलत है तो भी हाथ जोड़ना पड़े, सही है तो भी हाथ जोड़ना पड़े, वहां से तो हम किनारा काट लेते हैं। हाँ, जहाँ सही है, सच है, उसके लिए हम टिके रहते हैं। उसके लिए हमें झुकना पड़े, दबना पड़े, अगर हमने गलती की है उसके लिए माफी मांगना पड़े, तो हम हर हमेशा तैयार रहते हैं। तो उन बुरे लोगों के लिए मैं जो कह जो लोग कहते हैं कि हमारी जिंदगी में कुछ ऐसे लोग हैं जो हमें गिराने की कोशिश करते हैं, तो मैं आपको बता दूं वो वो लोग गलत नहीं होते, वो उनकी मानसिकता वही होती है। जरूरत है आपको खुद को स्ट्रांग बनाने की, आपको अपनी बातों को रखने की, अपने आप को स्ट्रगल करने की। ऐसे लोग हर जगह होते हैं, आप कहीं भी जाओ, घर में ले लो, आपके घर में भी पांच सात लोग होंगे ना, दो चार अच्छे होंगे तो एक की मानसिकता ऐसी होगी वो हमेशा बुरा बुरा सोचेगा, छोटी छोटी बातों में भी कह देगा भाई घर के सारे लोगों को सब अच्छे मानते हैं, मुझे तो कोई मानता ही नहीं। और ये हर जगह होता है। आप किसी पड़ोस में जाओगे, दस पड़ोसी होंगे, इसमें से एक आध पड़ोसी आपका जलनखोर निकल जाएगा। ऐसी अगर आप कहीं जॉब करते हो वहां भी ऐसे लोग, हर जगह आपके विचारों के अगेंस्ट एक व्यक्ति मिल जाएगा। इसलिए आपको जवाब नहीं देना, सिर्फ अपने आप को प्रूव करना, अपने आप को फोकस करना, क्योंकि ये जिंदगी है ना, मुझे लगता है ये जिंदगी इंसान को बड़ी बेशकीमती, बड़ी प्यारी है ये जिंदगी। इसका अगर हम सही इस्तेमाल करें, सही तरीके से इसको फॉलो करें और अपनी जो हमें जो लक्ष्य चाहिए वो लक्ष्य अगर हम कोशिश कर लें कि हमें कोई नहीं हटा सकता, तो हमें फिर दुनिया में कोई भी नहीं हटा सकता। मुझे भी लगा, मैं टीचर थी, मैंने वो भी छोड़ा, मैं राजनीति भी छोड़ी, मैंने तमाम चीज़ें जो मुझे पसंद नहीं आई मैंने छोड़ दी, बीच में करा सब कुछ, बिजनेस भी करा, तमाम आज भी कर रही हूँ, लेकिन मुझे एक सामाजिक फील्ड लगा कि मुझे यहाँ पे करना चाहिए, उस पर आज भी टिकी हूँ और मैं आज कामयाब भी हूँ क्योंकि मेरे साथ आप जैसे लोग जुड़े हैं। तो दोस्तों यही आपको बताना था कि आपको जीवन के हर रास्ते पे ऐसे लोग मिलेंगे, आपको बिल्कुल इग्नोर मारना है, लात मारना है, ऐसे bure logo ko फेंकना अपनी ज़िंदगी से निकाल के, क्योंकि हम इनको बढ़ावा देते हैं, हम इनको थोड़ा सा सम्मान दे देते हैं, शर्मा आके बैठ जाते हैं, सर पे नहीं बैठाना आपको। ये अपने आप को स्ट्रांग बनाना, अपने आप को मजबूत बनाना, अपनी खूबियों को पहचानना कि आप दुनिया के सबसे बेस्ट व्यक्ति हो, आपकी वैल्यू सर्वोपरि है। अगर आपका आत्मसम्मान आपका अपना नहीं है तो दुनिया में कुछ नहीं है। फिर दूसरे से डर है, हमारी गलती भी नहीं है, किस बात का भाई, हम सही हैं तो हमें काहे का डर। तो इन्हीं शब्दों के साथ आप सबका प्यार मिलता है तो थैंक यू सो मच। मैं मंजू विश्वकर्मा हल्द्वानी उत्तराखंड से छोटी सी समाज सेविका हूँ। अपने वीडियो के माध्यम से समाज में एक अच्छा एग्जाम्पल सेट करना चाहती हूँ, उसमें आप लोगों का प्यार सपोर्ट बहुत जरूरी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करें। नेक्स्ट टाइम वीडियो देखना चाहते हैं चैनल को कर लें subscribe. Thank you so much, तहे दिल से धन्यवाद।